जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और आज के इस वीडियो में हम इस समय जो RRB NTPC का एग्जाम हो रहा है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से वस्तु और सेवा कर, इसके अलावा हमारे देश में जो कर प्रणाली है उससे संबंधित प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो एनटीपीसी परीक्षा की अगर हम बात करें तो 20 से ज़्यादा प्रश्न अभी तक इस टॉपिक से एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और आने वाले जो भी आपके एग्जाम होंगे उनमें भी इस टॉपिक से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। तो एनटीपीसी परीक्षा के लिए ये हमारा 50वां वीडियो है। इससे पहले मैं 49 वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं। तो एनटीपीसी के साथ साथ अगर आप किसी अन्य प्रकार के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और कम समय में चीज़ों को रिवाइज करना चाहते हैं तो आप उन सभी वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। अब सबसे पहले मैं आपको Unacademy के द्वारा जो भी हमारे यूपीएससी के aspirant हैं या फिर स्टेट पीएससी के aspirant हैं उनके लिए कंडक्ट करवाए जा रहे Unacademy Summit 2.0 के बारे में बताना चाहूँगा। अब ये जो हमारी समिट है वह 20 और 21 फरवरी को आयोजित होगी और इसमें पार्टिसिपेट करना बिल्कुल निःशुल्क है, यानी कि आपको यहाँ पर किसी भी प्रकार के फीस को पे करने की आवश्यकता नहीं है। इससे पहले Unacademy Summit 1.0 भी हो चुका है तो वह काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रहा था। तो अगर आप इनमें से किसी भी प्रकार के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, उस लिंक पर क्लिक करके सिंपली आपको यूज़ करना है कोड KV10 और इसके द्वारा आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। अब यहाँ पर अगर मैं Unacademy Summit के बारे में आपको बताऊं तो जो भी हमारे बेस्ट यहाँ पर स्पीकर हैं उन्हें आपको सुनने का मौका मिलेगा, जैसे कि कल्याण Kailash Satyarthi जी हैं, इसके अलावा Durga Shakti Nagpal हैं, डॉक्टर Ajit Ranade हैं। इसके अलावा जो भी हमारे Unacademy पर बेस्ट एजुकेटर हैं, चाहे हम मुनाल पटेल सर की बात करें, डॉक्टर सिद्धार्थ अरोरा सर की बात करें, प्रतीक नायक सर की बात करें, तो इन सारे लोगों को आप यहाँ पर सुन सकते हैं। इसके अलावा ये सारे लोग आपको गाइड करेंगे कि किस प्रकार से आप जो हमारे यूपीएससी का एग्जाम होता है उसमें सफल हो सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, इसमें पार्टिसिपेट करना बिल्कुल भी निःशुल्क है, आपको किसी भी प्रकार के फीस को पे करने की आवश्यकता नहीं है। तो 70 से ज़्यादा आइकॉनिक स्पीकर आपको मिलेंगे, 2 दिनों का ये समिट होगा, कई सारे यहाँ पर टॉक्स और डिस्कशन होंगे। इसके अलावा हैंड ऑन वर्कशॉप भी यहाँ पर 32 कंडक्ट करवा जाएंगे। तो नीचे आपको लिंक इसकी मिल जाएगी, उस पर सिंपली आपको क्लिक करना है, उसके बाद में इसमें इनरोल कर लेना है। और ध्यान रखिएगा, इनरोल करने से पहले आपको यूज़ करना है कोड KV10 और इसके बाद में आप इसमें इनरोल कर लेंगे। तो 20 और 21 फरवरी को ये आयोजित किया जाएगा। 20 फरवरी के दिन दिन में 10 बजे इसकी शुरुआत हो जाएगी। तो इसमें इनरोल करना आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
चलिए अब आते हैं अपने टॉपिक पर। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो हमारा 101वां संविधान संशोधन हुआ था 2016 में, उसके बारे में हम जानेंगे। तो आपको याद रखना है कि ये जो हमारा जीएसटी वाला संशोधन है यह एक प्रकार का संवैधानिक संशोधन है, यानी कि इसको लागू करने से पहले हमारे संविधान में संशोधन किया गया था। तो हमारे वित्त मंत्री अरुण जेटली के द्वारा 122वें बिल के रूप में इसे संसद में प्रस्तुत किया गया था। तो याद रखेंगे आप कि राज्यसभा के द्वारा 3 अगस्त 2016 को इसे पास किया गया और उसके बाद में जो हमारी लोकसभा है उसके द्वारा 8 अगस्त 2016 को इस बिल को पास किया गया था। तो सिंपली आप याद रखेंगे कि जो हमारा 101वां संविधान संशोधन विधेयक था या फिर जो हमारा ये एक्ट था वह वस्तु और सेवा कर से संबंधित है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। अब यहाँ पर एक चीज़ में लोग गलती कर देते हैं। देखिए, ये जो हमारा संविधान संशोधन था वह आपका हो गया था 2016 में, लेकिन यहाँ पर जो इसके प्रावधान थे वह सभी 1 जुलाई 2017 को लागू किए गए थे। तो संशोधन आपका हुआ था 2016 में और इसके जो प्रावधान थे यानी कि जो हमारी जीएसटी थी उसको 1 जुलाई 2017 से लागू किया गया था। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि यह एक संविधान संशोधन विधेयक था, तो जाहिर सी बात है कि इसके माध्यम से हमारे संविधान में जो अनुच्छेद हैं उनमें भी कई सारे परिवर्तन किए गए थे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे संविधान में जो अनुच्छेद 246 ए था, दो सौ उनहत्तर ए था, दो सौ उन्यासी ए था, आर्टिकल दो सौ अड़सठ ए था, इन सभी को यहाँ पर समाप्त कर दिया गया। इसके अलावा हमारे संविधान की जो छठी और सातवीं अनुसूची थी इसमें यहाँ पर संशोधन किया गया था। तो चलिए आपके लिए यहाँ से एक प्रश्न है, आप नीचे कमेंट में ये बताएंगे कि हमारे संविधान की जो छठी और सातवीं अनुसूची है वह आपकी किससे संबंधित है। तो ये आपको नीचे कमेंट में बताना है। तो छठी और सातवीं अनुसूची में संशोधन होता है। इसके अलावा जो हमारा आर्टिकल 248 है, दो सौ उनचास, पचास, अड़सठ, उनहत्तर, सत्तर, इकहत्तर, छियासी, तीन सौ छाछठ और तीन सौ अड़सठ है, उसमें यहाँ पर संशोधन किया गया था। तो ये सारे संशोधन हुए थे आपके 101वें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा। तो आपको आर्टिकल वैसे याद नहीं रखने हैं। अब आइए हम लोग उन प्रश्नों को डिस्कस करते हैं जो कि आपकी एनटीपीसी परीक्षा में पूछे जा चुके हैं। तो पहला प्रश्न यही पूछा गया है कि जीएसटी जो हमारी होती है इसका फुल फॉर्म क्या है। तो सिंपली आपको याद रखना है कि जो हमारी जीएसटी होती है इसका पूरा नाम है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। क्या नाम है? गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स इसका पूरा नाम है। अगला प्रश्न पूछा गया कि ई वे बिल जो हमारा होता है वह किससे संबंधित है। तो ई वे बिल की अगर हम लोग बात करते हैं तो यह हमारे पचास हजार अधिक राशि से अगर हम लोग किसी भी वस्तुओं को एक राज्य से दूसरे राज्य में भेज रहे हैं तो वहाँ पर ई वे बिल को जनरेट करना होता है। अब ये काम कैसे करता है? मान लीजिए आप हैं महाराष्ट्र राज्य के, महाराष्ट्र राज्य से आपको कोई सामान भेजना है उत्तर प्रदेश राज्य में। अब इस स्थिति में क्या होता था कि जो आपका वाहन है वह अगर महाराष्ट्र के बाद में किसी अन्य राज्य में जाता था तो वहाँ पर भी इसे टैक्स देना होता था, उसके बाद में जिस अन्य राज्य में जाता था वहाँ पर भी इसे टैक्स देना होता था। तो अब प्रावधान ये कर दिया गया कि जो भी व्यापारी यहाँ पर माल को भेज रहा है वह अपने ही राज्य में ई वे बिल को जनरेट कर लेगा और ड्राइवर को वह ई वे बिल दे देगा। अब ड्राइवर क्या करेगा, वह किसी अन्य राज्य में जाएगा तो सिंपली वह ई वे बिल को दिखा देगा, तो इससे उसे उस राज्य में कोई भी टैक्स नहीं देना होगा। तो आपको याद रखना है कि ये हमारे जीएसटी से ही संबंधित है और पचास हज़ार रुपये से अधिक मूल्य का जब कोई सामान होता है तो उसके लिए यहाँ पर जारी किया जाता है और किस स्थिति में, जब वह एक राज्य से दूसरे राज्य में भेजा जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि जो हमारा जीएसटी होता है वह किस प्रकार का टैक्स है। तो याद रखेंगे जीएसटी हमारा एक इनडायरेक्ट टैक्स है। कैसा है? यह एक अप्रत्यक्ष कर है। अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया कि जीएसटी में किस संविधान संशोधन के द्वारा लागू किया गया था। तो जीएसटी की अगर हम बात करते हैं तो जो हमारा एक सौ एकवां संविधान संशोधन हुआ था 2016 में, याद रखेंगे 2016 के संशोधन के द्वारा इसे लागू किया गया था। अगला प्रश्न पूछा गया कि जीएसटी को लागू कब किया गया था। तो आपको याद रखना है कि 1 जुलाई 2017 से जीएसटी को हमारे देश में लागू कर दिया गया था। अगला प्रश्न पूछा गया जो कि काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और यहाँ पर लोग अक्सर गलती कर देते हैं। अगर आपसे ये पूछा जाए कि जो हमारा जीएसटी है वह किस मंत्रालय के द्वारा लागू किया गया था, तो आपको याद रखना है कि जो हमारे यहाँ पर खाद्य, उपभोक्ता मामले और सार्वजनिक वितरण का मंत्रालय है उसके द्वारा जीएसटी को लागू किया गया था। ये हमारे वित्त मंत्रालय के अंतर्गत लागू नहीं हुआ था। ये पॉइंट आपको याद रखना है। तो ये जो हमारा जीएसटी है उसे लागू किया था खाद्य, उपभोक्ता मामले और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के द्वारा। अगला प्रश्न पूछा गया कि एसजीएसटी का पूरा नाम क्या है। तो एसजीएसटी की अगर हम बात करते हैं तो इसका पूरा नाम है state goods and services tax. क्या नाम है? State goods and services tax इसका पूरा नाम है। अगला प्रश्न पूछा गया कि जो हमारा जीएसटी विधेयक है उसको किस राज्य ने सबसे पहले रेटिफाई किया था। तो अगर हम लोग जीएसटी विधेयक की बात करते हैं तो इसे असम राज्य ने सबसे पहले रेटिफाई किया था। कब किया था? तो 9 अप्रैल 2017 को। हाँ, ये जो आपकी डेट है वो गलत प्रिंट हो गई है। इसे रेटिफाई किया गया था 12 अगस्त 2016 को। तो याद रखेंगे असम ने सबसे पहले इसे रेटिफाई किया था। अब इसका मतलब होता क्या है? तो आपने पढ़ा होगा संविधान में जो हमारे संशोधन होता है उसमें एक स्पेशल मेजॉरिटी प्लस जो हमारे आधे राज्य होते हैं उनकी विधानसभाओं की सहमति की भी आवश्यकता होती है। तो जाहिर सी बात है कि यह हमारा एक संविधान संशोधन विधेयक था, तो उस स्थिति में सबसे पहले इसे लोकसभा और राज्यसभा से पास होना था। उसके बाद में हमारे देश में जो आधे राज्यों की विधानसभाएं हैं उनके यहाँ से भी इसे पास किया जाना था। तो उस स्थिति में असम पहला राज्य यहाँ पर बना था जिसने जीएसटी विधेयक को रेटिफाई किया था। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे।
अगला प्रश्न ये वैसे पूछा नहीं गया था, लेकिन इसके बारे में भी आपको याद रखना है कि जो हमारा स्टेट जीएसटी विधेयक था उसको पास करने वाला पहला राज्य कौन था? तो ये पहला राज्य था तेलंगाना और इसने 9 अप्रैल 2017 को इसे पास किया था। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो हमारा जीएसटी है उसके आपको तीन पार्ट देखने को मिलेंगे। एक हमारा होता है सीजीएसटी यानी कि central good and services tax, इसके बाद में होता है एसजीएसटी यानी कि state goods and services tax, और एक हमारा होता है आईजीएसटी जिसे हम लोग integrated goods and services tax के नाम से जानते हैं। तो जाहिर सी बात है एसजीएसटी जो है वह राज्य सरकार के पास में आता है, तो इसीलिए यहाँ पर जो एसजीएसटी संबंधित विधेयक था उस विधेयक को राज्यों की विधानसभाओं के द्वारा पास किया जाना आवश्यक था। तो उस स्थिति में तेलंगाना राज्य ने 9 अप्रैल 2017 को सबसे पहले यहाँ पर इस विधेयक को पास किया था। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न पूछा गया कि अरविंद सुब्रमण्यम समिति किससे संबंधित है? तो अगर हम लोग बात करते हैं अरविंद सुब्रमण्यम समिति की, तो ये हमारे जीएसटी टैक्स से संबंधित है। इसके अलावा जो हमारे देश में दलहन की फसलें होती हैं उनके उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए और उनकी जो कीमतें बढ़ जाती हैं उनके ऊपर रोक लगाने के लिए यहाँ पर अरविंद सुब्रमण्यम समिति का गठन किया गया था। तो ये भी एनटीपीसी में पूछा गया प्रश्न है। अगला प्रश्न पूछा गया कि भारत में जो टैक्सेशन सिस्टम है इसमें सुधार के लिए किस समिति का गठन किया गया था? तो आपको याद रखना है कि राजा चल्ला की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था जो कि हमारे देश में टैक्सेशन प्रणाली में सुधार के लिए गठित किया गया था। और राजा चल्ला की बात हुई है तो इनके बारे में आपको ये ध्यान रखना है कि हमारे देश में इन्हें फादर ऑफ टैक्स रिफॉर्म के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि कर सुधार के पिता माने जाते हैं हमारे देश में। इसके अलावा आप ध्यान रखेंगे कि राजा चल्ला समिति के द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ बानवे में और उन्नीस सौ तिरानवे में अपनी रिपोर्टें प्रस्तुत की गई थी। यहाँ पर टैक्सेशन की बात हुई है तो आपको एक समिति का नाम और याद रखना है जो कि है विजय केलकर समिति। तो 2002 में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार के द्वारा विजय केलकर समिति का गठन किया गया था। तो ये भी हमारे जीएसटी से संबंधित है। अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया कि इनमें से कौन सा कर है जो कि राज्य सरकार के द्वारा वसूला जाता है। तो इस कर की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर कई सारे टैक्स आपको मिलेंगे, जैसे कि भूमि राजस्व कर है, ये भी हमारे राज्य सरकार के द्वारा वसूला जाता है। स्टाम्प शुल्क की बात करें तो ये तो वैसे हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट लेती है, लेकिन इसे भी वसूला जाता है राज्य सरकार के द्वारा। उसके बाद में वैल्यू एडेड टैक्स होता है, जैसे आपने देखा होगा कि जो हमारा पेट्रोल होता है उसके ऊपर जो राज्य की सरकारें टैक्स लगाती हैं उसे हम लोग कहते हैं वैल्यू एडेड टैक्स। उसके बाद में जो हमारे कृषि पर लगने वाला कर है, राज्य उत्पाद शुल्क होता है, व्यावसायिक कर हो गया। इसके अलावा जो हमारे अल्कोहल पर टैक्स लगता है, ये सारे टैक्स राज्य सरकारों के द्वारा वसूले जाते हैं। तो सिंपली यहाँ पर जो प्रश्न पूछे गए थे उसमें आपको दे दिया जाएगा कि इनमें से कौन सा एक टैक्स है जो कि राज्य सरकार के द्वारा वसूला जाता है, या इनमें से कौन सा एक टैक्स है जो कि राज्य सरकार के द्वारा वसूला नहीं जाता है। तो नाम आप याद रखेंगे कि भू राजस्व शुल्क, स्टाम्प शुल्क, वैट हो गया, उसके अलावा हमारा कृषि कर है, राज्य उत्पाद शुल्क है, व्यवसाय कर है और जो हमारा शराब पर लगने वाले टैक्स हैं, ये सारे राज्य सरकारों के द्वारा वसूले जाते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि टैक्सोनॉमी के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो आपको नाम याद रखना है कैरोलस लिनायस। क्या नाम है? कैरोलस लिनायस को यहाँ पर टैक्सोनॉमी के जनक के रूप में जाना जाता है। तो ये भी एनटीपीसी में पूछा गया प्रश्न है। अगला प्रश्न पूछा गया कि जीएसटी में जो चार प्रकार के टैक्स स्लैब होते हैं वे कौन से होते हैं? तो याद रखेंगे जीएसटी में हमारे चार प्रकार के स्लैब बनाए गए हैं और इसमें विभिन्न वस्तुओं को शामिल किया गया है और उसके आधार पर यह डिफाइन किया जाता है कि हमारी किस वस्तु के ऊपर यहाँ पर कितने रुपए की जीएसटी लगेगी। तो आप देख सकते हैं पाँच परसेंट का एक स्लैब है, एक हमारा है बारह परसेंट का, एक हमारा है अट्ठारह परसेंट का और एक हमारा है अट्ठाईस परसेंट का। तो किस स्लैब में कौन सी वस्तु यहाँ पर शामिल होगी उसके बारे में निर्णय जीएसटी काउंसिल के द्वारा लिया जाता है और समय-समय पर जीएसटी काउंसिल की बैठक होती है और उसमें यहाँ पर जो हमारे वस्तुओं पर लगने वाले टैक्स हैं उनमें संशोधन भी किया जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि किस देश में सबसे पहले जीएसटी की शुरुआत हुई थी? तो ये वैसे एक स्टेटमेंट में पूछा गया था, तो याद रखेंगे सबसे पहले जीएसटी की शुरुआत हुई थी फ्रांस देश में। कहाँ पर? फ्रांस देश में इसकी शुरुआत हुई थी 1954 में। कब? उन्नीस सौ चौवन में इसकी शुरुआत हुई थी। और फ्रांस के बारे में थोड़ा सा आप ये याद रखेंगे कि वहाँ पर भी आपको चार प्रकार के टैक्स के स्लैब मिलेंगे। कौन-कौन से हैं? तो एक हमारा दो दशमलव एक परसेंट का है, एक हमारा पाँच दशमलव पाँच परसेंट का है, एक हमारा है दस परसेंट का और एक हमारा है बीस परसेंट का। जैसे अभी हमने देखा कि भारत में है पाँच परसेंट, उसके अलावा बारह परसेंट, उसके अलावा अट्ठारह परसेंट और हमारा है अट्ठाईस परसेंट। उसी प्रकार से फ्रांस की बात करें तो यहाँ पर ये चार स्लैब रखे गए हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि केंद्र सरकार के द्वारा कौन सा टैक्स लिया जाता है? तो अभी हमने राज्य सरकार के टैक्स को देखा, अब यहाँ पर आपको केंद्र सरकार के टैक्स के बारे में भी याद रखना है। तो आयकर जो हमारा होता है यानी कि जो आपके इनकम पर लगता है, जो आपके धन पर लगता है यानी कि जिसे हम वेल्थ कर कहते हैं, कारपोरेट टैक्स यानी कि जो हमारे कंपनी, कंपनियों से लिया जाता है, जो हमारी कस्टम ड्यूटी होती है, जो हमारी एक्साइज ड्यूटी होती है, ये सारे जो टैक्स हैं वे केंद्र सरकार के द्वारा यहाँ पर वसूले जाते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि इनमें से कौन सा आरबीआई से संबंधित नहीं है? तो ये अभी कल ही पूछा गया प्रश्न था। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए थे। एक हमारा था एसएलआर, जिसे हम लोग स्टैचुरी लिक्विडिटी रेशियो के नाम से जानते हैं, एक हमारा है रेपो रेट, फिर हमारा था जीएसटी और फिर हमारा था कैश रिजर्व रेशियो। तो सिंपली आपको याद होगा कि जो हमारा यहाँ पर जीएसटी है वह आरबीआई से संबंधित नहीं है, बाकी ये जो सारे हैं वे आपके आरबीआई से संबंधित हैं।
अगला प्रश्न पूछा गया कि जो हमारा जीएसटी परिषद है उसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो बस जीएसटी परिषद की अगर हम बात करें तो इसका मुख्यालय आपको मिलेगा दिल्ली में। कहाँ पर? दिल्ली में इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा। और आपको याद रखना है कि जो हमारी जीएसटी परिषद होती है उसमें हमारे केंद्र सरकार के जो वित्त मंत्री होते हैं वह शामिल होते हैं और राज्यों के वित्त मंत्री भी इसमें शामिल होते हैं। तो ये पॉइंट याद रखेंगे। जीएसटी परिषद की बात करें तो इसमें कुल होते हैं तैंतीस मेंबर। कितने? तैंतीस सदस्य इसमें होते हैं। और इसका अध्यक्ष कौन होता है? तो हमारे वित्त मंत्री यानी कि वर्तमान में जो निर्मला सीतारमन जी हैं वे हमारे जीएसटी काउंसिल की अध्यक्ष हैं। तो ये पॉइंट आप ध्यान रखेंगे। अच्छा, यहाँ पर तैंतीस हैं तो आप याद रखेंगे कि दो हमारे केंद्र सरकार की तरफ से होते हैं, एक तो हमारी वित्त मंत्री हो गई, एक हमारे जो राज्य के या जिनके पास में स्वतंत्र प्रभार होता है वित्त मंत्रालय का या फिर कंज्यूमर अफेयर का, तो वे शामिल होते हैं, और एक हमारे होते हैं वित्त मंत्री। बाकी जो अन्य लोग होते हैं यानी कि जो हमारे इकतीस अन्य सदस्य हैं वे हमारे राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से होते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया कि जीएसटी ने किस कर को यहाँ पर समाप्त किया था? तो ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो याद रखेंगे जब हमारा जीएसटी लागू हुआ था तो उसके बाद में हमारे देश में कई सारे कर समाप्त हो गए, जैसे कि सर्विस टैक्स होता है, ये यहाँ पर समाप्त कर दिया गया। मनोरंजन टैक्स होता है यानी कि जो आपके एंटरटेनमेंट के ऊपर लगता है उसे समाप्त कर दिया गया। जो भी हमारे लग्जरी टैक्स होते हैं उनको समाप्त किया गया। एक्साइज ड्यूटी भी यहाँ पर समाप्त हो गई थी। इसके अलावा जो सेल टैक्स है वह भी यहाँ पर समाप्त कर दिया गया था। तो सिंपली आपको तीन प्रकार के करों के बारे में याद रखना है। एक वह जो हमारे राज्य सरकार के अंतर्गत आते हैं, एक वह जो हमारे केंद्र सरकार के अंतर्गत आते हैं, और एक हमारे वह टैक्स हैं जो कि यहाँ पर जीएसटी के आने से समाप्त हो गए थे। तो तीनों से आपके एनटीपीसी में प्रश्न पूछे जा चुके हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। अब आइए कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी हम देख लेते हैं जो कि आपके एनटीपीसी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो पहला प्रश्न है कि जो हमारा जीएसटी बिल था, क्या था? जो हमारा जीएसटी बिल था इसके प्रारूप को तैयार करने वाली समिति के अध्यक्ष कौन थे? यानी कि एक हमारी यहाँ पर ड्राफ्ट कमेटी बनी थी जीएसटी बिल के लिए, तो इस समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे हमारे असीम दास गुप्ता। कौन थे? असीम दास गुप्ता। और ये जो समिति है उसका गठन 1999 में किया गया था। किसने किया था? तो उस समय पीएम अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा किया गया था। असीम दास गुप्ता की बात करें तो पश्चिम बंगाल के ये वित्त मंत्री थे और उन्हीं की अध्यक्षता में यहाँ पर जीएसटी बिल का मसौदा तैयार करने के लिए समिति का गठन किया गया था। अगला प्रश्न है, जीएसटी विधेयक को राष्ट्रपति के द्वारा मंजूरी कब दी गई थी? तो याद रखेंगे जो हमारा जीएसटी विधेयक है उसको मंजूरी दे दी गई थी 8 सितंबर को। तो जैसे हमारा कोई बिल होता है तो एक बार उसे हमारी लोकसभा में पास होना होता है, उसके बाद में राज्यसभा में पास होती है और उसके बाद में जब राष्ट्रपति अपनी मंजूरी देते हैं तब वह जाकर के एक एक्ट बनता है। तो यहाँ पर जीएसटी विधेयक की बात करें तो इस पे राष्ट्रपति ने अपनी मंजूरी 8 सितंबर 2016 को दिया था।
अगला प्रश्न पूछा पूछा जा सकता है कि भारत में जो जीएसटी प्रणाली है वह किस देश के ऊपर आधारित है? तो ये हमारे कनाडा के ऊपर आधारित है। ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ का जो जीएसटी सिस्टम है वह कनाडा देश के ऊपर आधारित है। अगला प्रश्न पूछा गया, पूछा जा सकता है कि जीएसटी प्रणाली कितने प्रकार की होती है? तो सिंपली आपको याद रखना है कि जो हमारी जीएसटी प्रणाली होती है वह तीन प्रकार की होती है। कौन कौन सी तीन हो गई? तो एक हमारा सीजीएसटी हो गया, यानी कि central goods and services tax हो गया। इसके अलावा हमारा एसजीएसटी है, यानी कि state goods and services tax हो गया। और तीसरा हमारा है आईजीएसटी, यानी कि integrated goods and services tax. तो ये आपको याद रखना है। वैसे हमारा एक यूजीएसटी भी होता है, यानी कि यूटीजीएसटी, यानी कि union territory goods and services tax. तो ये सारी चीज़ें आप याद रखेंगे। तो इस तरीके से हमने जो भी आपके जीएसटी और टैक्सेशन से संबंधित प्रश्न पूछे गए थे उन सभी को यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। वैसे अगर हम लोग टैक्सेशन की बात करते हैं तो वह एक ब्रॉड टॉपिक है। तो एनटीपीसी की परीक्षा जब समाप्त हो जाएगी तो उसको हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे और वहाँ पर हम लोग वीडियो में साथ-साथ सारी चीज़ों को याद करते हुए भी चलेंगे। तो समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद। आगे आप और किन टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं यह भी नीचे कमेंट में आप बता सकते हैं। तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और जो यहाँ पर मैंने Unacademy Summit की लिंक दी है उसके ऊपर क्लिक करके आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि जो हमारे यूपीएससी का एग्ज़ाम होता है वह आपके व्यक्तित्व का एग्ज़ाम होता है। यानी कि अगर आपने एक से दो साल बहुत ही अच्छे ढंग से यूपीएससी की तैयारी कर ली तो आपका सिलेक्शन अगर नहीं भी होता है तो आपकी पर्सनालिटी में एक गजब का ना केवल चेंज आता है बल्कि आप एक बेहतर जीवन यापन भी कर पाएंगे। तो लिंक पर क्लिक करके आप उसमें इनरोल जरूर कर लीजिएगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।